हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय श्री राधे। कैसे हैं सब? हम उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे, खुश होंगे। Welcome my YouTube channel. तो जी आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो ये सुबह का वीडियो है जो स्टार्ट कर रही हूँ और मेरी बेडशीट कैसी लगी आपको बताना ज़रूर कमेंट करके। ये ग्रे कलर की है, अब इसमें कलर थोड़ा आउट दिख रहा है। तो जी आप सभी का चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। ब्लॉग को पूरा देखिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय माता दी, सच्चे दरबार की जय। तो आज नवरात्रि है पहला, तो मेरी तरफ से आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी सब पर अपनी कृपा बनाए रखे, सभी के परिवार को खुशी रखे। तो मैंने माता रानी को गंगा जल से नहला लिया है और कपड़े पहना देते हैं। तो जी माता रानी की जो मूर्ति है वो कई दिन पहले मेरे घर आ गई थी, तो मैंने जब नहलाया नहीं था मैंने, तो आज पहले नवरात्रि को माता रानी का श्रृंगार कर देते हैं नहला धुला के। तो जी ये हैं रेड कलर के कपड़े मेरी माता के, तो ये मैंने पहना दिए हैं। और मेरी माता बहुत ही अच्छे से श्रृंगार किया मैंने, बहुत सुंदर दिख रही हैं। और एक माला लेके आई थी वाइट कलर की, तो वो भी पहना दी है। और फूलों की जो माला है वो भी पहना दी है, मंगाई थी। तो बिना फूल के पूजा अधूरी है, तो फूल की एक माला ज़रूर पहनानी चाहिए माता रानी को। नवरात्रि के पहले दिन ही मैं ये चीज़ें कर लेती हूँ, पहले दिन थोड़ा टाइम तो लगता ही है। तो चलो देखते हैं आज की पूजा कैसे करती हूँ मैं, कैसे माता रानी को आज मनाते हैं। तो आ जाइए मेरे साथ, बनी रहेगा ब्लॉग में, तो आप लोग सब देखिएगा कि कैसे कैसे पूजा होती है। तो ये इसमें मैंने एक रुपया फूल डाल दिया है और हल्दी की गांठ और सुपारी। तो ये हो गया है कैमरा आउट, थोड़ा सा समझ नहीं आया तो प्लीज़ आप लोग इग्नोर करिएगा, क्योंकि खुद से वीडियो बनानी पड़ती है तो ये सब इधर उधर हिल जाता है, छूट जाता है हाथ से। तो ये मेरी पूजा हो गई है, मतलब हो गई नहीं है, अभी तैयारी हो गई है ज़्यादातर। तो मैं अब तैयारी कर रही हूँ अखंड जोत की, क्योंकि मेरे को मैं रुई वाली जोत बनाती हूँ। तो ये जला दी है मैंने देसी घी की जोत, मैं नहीं जलाती हूँ किसी भी चीज़ की, हवन हो गया है मेरा। और मैं ये देखो देसी घी में ही अपनी अखंड जोत जलाती हूँ और घी का ही आज माँ को भोग लगता है। तो आज मैं बता देती हूँ, आज का जो भोग है वो है घी का, माँ को घी का भोग लगेगा। और मैंने अखंड जोत अपनी शुरू कर दी है, तो मेरी अखंड जोत है जो वो आठ दिन तक जलेगी माता रानी के दरबार में।
और माता रानी को श्रृंगार वगैरह जो भी है सब लगा दिया है मैंने। तो जी आज सभी को माता रानी सबके बच्चों पे, परिवार पे, सब पे कृपा बनाए रखना। और पहला नवरात्रि है तो चलो थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो हम कहते हैं कि मतलब नवरात्रि में बहुत अच्छा त्यौहार है और मुझे अंदर से बहुत खुशी मिलती है। और इस कलर की मैंने चूड़ी पहन ली है भर भर के हाथ दोनों। तो माता रानी की नवरात्रि में मैं चूड़ी हरी लाल ज़रूर पहनती हूँ। और मेहंदी अभी मैंने लगाई नहीं है, कल लगाऊंगी मेहंदी। और विधि आ चुकी है तो विधि को तो बस आना होता ही है। और अब बो लेते हैं माँ के जवारे। तो चलो जी माँ के जौ बो लेते हैं। तो मैं रेती ले आई हूँ बाहर से साफ़ सुथरी, और रेती में मैंने डाल दिया है गंगा जल मिला के पानी। तो बस अब मैंने जौ जो भिगोए थे सुबह ही मैंने जौ भिगो दिए थे। भिगोने से थोड़ा सा अच्छा रहता है। तो आप किस तरह से बोते हैं, मैं इसी तरह से जौ बोती हूँ। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी, सच्चे दरबार की जय। माता रानी सब पर अपनी कृपा बनाए रखा। मिलते हैं कल दूसरे नवरात्रि में। और ऐसे ढक देना, ढक के ना थोड़ी गर्माई से जल्दी निकल आते हैं। तो बस सभी को बाय बाय दोस्तों।